नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य और आप देखें Dj Light Tricks. दोस्तों आज का वीडियो में आप लोग को दिखाने वाला हूं जिया की शार्पी, जो कि इसका मॉडल नंबर है देखिए J461, जो कि जिया का 10R Sharpy है। दोस्तों आज इसका फुल डिटेल होने वाला है वीडियो में, और वीडियो में इसका टेस्टिंग भी करवाएंगे आप लोग को। चलिए दोस्तों आज का वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वीडियो
तो दोस्तों ये रहा फ्लाइट केस, और यहाँ पर फ्लाइट केस में ऊपर देखते हैं मुरारी लाइट रामगढ़। तो दोस्तों ये शार्पी ऑर्डर लगाया गया था सीधा ही कंपनी के डीलर से, और ये डिलीवरी हो चुका है हमारे शॉप पे। और दोस्तों इस शार्पी के बारे में थोड़ी जानकारी मैं आप लोग को दे देता हूँ। जैसे कि ऊपर से यहाँ पर कंपनी की ब्रांडिंग दिख रही है, Jia J461 इसकी मॉडल नंबर है। और इधर डब्बे में राइट साइड देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर दिया हुआ है गोबो फाइव ग्लास में रहने वाला है, प्लस बारह मेटल ग्लास प्लस वन। दोस्तों यहाँ पर कलर आपको मिलने वाला है चौदह plus one plus dual colour. और दोस्तों यहाँ पर आपको प्रिज्म मिलने वाला है एट एफ प्लस रेनबो। दोस्तों आप इसे कंट्रोल कर सकते हैं डी एम एक्स से। दोस्तों यहाँ पर आप डी एम एक्स कोई भी कंट्रोलर चूज कर सकते हैं, जैसे डी एम एक्स पाँच सौ बारह, वन नाइन वन या फिर पायलट टू थाउजेंड या डी एम एक्स एक हज़ार चौबीस, कोई भी कंट्रोलर आप इसमें चूज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर सिक्स ऑटो डिज़ाइन भी दिया हुआ है प्लस साउंड मोड। अब दोस्तों आइए मैं डब्बे को पीछे साइड से दिखाता हूँ। तो इधर भी ब्रांडिंग है कंपनी की जिया, और इधर भी मॉडल नंबर लिखा हुआ है J461 10R। दोस्तों यहाँ पर फ्लाइट केस में आगे साइड से देख सकते हैं बटरफ्लाई लॉक दिया गया है, जो कि काफ़ी बेहतरीन लुक दिखाता है यहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पर आप ताला भी लगा सकते हैं। अब दोस्तों आइए इसे ओपन करके दिखाते हैं आप लोग को। देखिए बटरफ्लाई लॉक आसानी से खुल जाता है। और यहाँ पर ये देखिए ऊपर से, अब दोस्तों यहाँ पर ऊपर से आप देखिए तो सबसे पहले दो क्लैंप नज़र आते हैं एक शार्पी पे। ये देखिए जो कि ट्रस पे इसे जब हुक करेंगे तो ये काफ़ी मजबूती से टंगा हुआ रहेगा शार्पी। और यहाँ पर मजबूती का ध्यान रखा है कंपनी ने। देखिए स्क्रू से इसे टाइट किया गया है, वो भी काफ़ी मोटे वाले स्क्रू है यहाँ पे। बाकी दोस्तों इसका क्लैंप तो काफ़ी अच्छा लगा। आइए यहाँ पे आप देख रहे हैं इसे घुमा के आप इसका मुंह को छोटा बड़ा कर सकते हैं और क्लैंप में एडजस्ट कर सकते हैं। चलिए दोस्तों इसे शार्पी को निकाल के अब देखते हैं। दोस्तों शार्पी में तो काफ़ी वज़न है, बट फिर भी आप इसे एक आदमी आराम से ही निकाल के इसे रख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इसे टेबल पे रख लेते हैं और उसके बाद इसकी कनेक्शन, वायरिंग सारा कुछ डिटेल रहने वाला है इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा दोस्तों। यहाँ पर मैं दोनों शार्पी को निकाल के और टेबल पे रख रहा हूँ। दोस्तों आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पे लाइट और साउंड से रिलेटेड काफ़ी नॉलेजेबल वीडियो आती रहती है। अब दोस्तों यहाँ पर फ्लाइट केस का बीच में जो एक बक्सा दिया होता है, आप इसे देख सकते हैं। यहाँ पे इसकी स्पोकन और हाइगेन मेल फीमेल जैक मिल जाएगी यहाँ पे। और ये देखिए एक रहा पावर कॉर्ड और एक बूस्टिंग केबल। यहाँ पर बूस्टिंग केबल दो दिया गया है दोस्तों, एक सीरीज करने के लिए और दूसरा डीएमएक्स से कनेक्ट करने के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर दो पावर कॉर्ड आपको मिल जाएंगे और ये देखिए मेरे हाथ में है, ये काफ़ी मजबूत वायर होती है और ये जब आप ट्रस पे शार्पी को लगाते हैं उस समय इस वायर का यूज आता है। दोस्तों यहाँ पर आपको मैनुअल भी मिल जाएगा, आपको पास टाइम हो तो उसे ध्यान से पढ़ सकते हैं। फिलहाल आइए मैं इसका वायरिंग आप लोग को दिखा देता हूँ बैक साइड से। तो दोस्तों ये रहा बाहर साइड से शार्पी का लुक जो काफ़ी बेहतरीन है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं जो कि कंपनी की ब्रांडिंग है, ये शार्पी के बॉडी पे ही लगाया गया है, जो कि काफ़ी बेहतरीन लुक लग रहा है। और दोस्तों ये शार्पी जैसे कि ब्लैक कलर में है। और दोस्तों यहाँ पर डिस्प्ले आप देख सकते हैं। और दोस्तों फ्रंट साइड में आपको दो इंडिकेटर मिल जाएगा, एक डीएमएक्स के लिए और एक ऑडियो मोड के लिए। अब दोस्तों यहाँ पर राइट साइड में एक बटन आपको दिख रहा होगा, ये रोटेट भी करता है और ये हमारा अप डाउन करने के लिए या नंबरिंग करने के लिए या ऑप्शन लाने के लिए यही बटन हमें काम देगा। अब दोस्तों यहाँ पर शार्पी को आप ऊपर से देख सकते हैं, जो कि ग्लास काफ़ी हैवी ग्लास लग रहा है। और ये देखिए जो कि अप डाउन वाला लॉक है। दोस्तों जब भी आप शार्पी स्टार्ट करें उससे पहले ध्यान रखना है लॉक को खोल लेना है। दोस्तों यहाँ पर नीचे में भी एक लॉक मिल जाता है जो कि लेफ़्ट और राइट में रोटेट करता है, तो उसको लॉक करने के लिए ये लॉक है। दोस्तों दोनों लॉक को ध्यान से खोल लेना है चालू करने से पहले, नहीं तो काफ़ी रिक्सी हो जाएगा, इसमें बेल्ट वगैरह उतरने का चांसेस बढ़ जाती है और ये ख़राब भी होने का चांस उस पर बन जाएगा क्योंकि किट पे ज़बरदस्ती लोड पड़ेगा। तो दोस्तों जब भी आप शार्पी चलाएँ तो सबसे पहले इसका लॉक पहले खोल लें। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है, है छोटी चीज़ बट ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है। आप यहाँ पे शार्पी के लॉक को पहले खोल लें, फिर इसे वर्क में लें। अब दोस्तों मैं इसका पीछे साइड से आपको एक बार कनेक्शन और वायरिंग दिखा देता हूँ। इधर देख लीजिए, ये काफ़ी स्मूथ टाइप में अप डाउन और लेफ़्ट राइट रोटेट कर रहा है। अब दोस्तों आप इधर बैक साइड में देखिए तो आपको यहाँ पर D M X in, D M X out, fuse, power socket और ऑन ऑफ के लिए स्विच आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों यहाँ पर आप लोग को एक दूसरे से शार्पी को पैचिंग करने के लिए डी एम एक्स आउटपुट और इनपुट वाला सॉकेट काम देगा। और दोस्तों यहाँ पर सेफ्टी पर्पस के लिए फ्यूज़ दिया गया है। दोस्तों अगर किसी प्रकार का भी फॉल्ट होगा तो सबसे पहले हमारा फ्यूज़ ख़राब होगा और उससे हमारा शार्पी का अंदर का बोर्ड वगैरह बच जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर शार्पी में देख सकते हैं जगह जगह पे एयर वेंटिलेशन भी दिए गए हैं, ताकि अगर शार्पी गर्म हो तो बाहर से उसे कूलिंग मिलता रहे, ठंडा होता रहे।
तो दोस्तों आइए मैं यहाँ पर पावर कोड को ले लेता हूँ और सबसे पहले इसकी लाइन की वायरिंग करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर ये देखिए जो ऊपर में स्टील वाला दिख रहा है उससे ऊपर राइट साइड घुमाना होता है और ये आराम से लॉक हो गया। और दोस्तों इसी तरह से दूसरे शार्पी में भी हम पावर कोड डाल लेते हैं। ये देखिए इसे राइट साइड करेंगे तो ये टाइट हो जाएगा और ये लॉक हो जाती है। ये देखिए इसे थोड़ा सा पुश खींच के और लेफ़्ट साइड करना होता है तो ये खुल जाएगा, फिर राइट साइड घुमाने से ये लॉक हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पर देखिए हमारे दोनों शार्पी का पावर कोड साइड में आ चुका है और अब इन दोनों कोड को हम लाइन के प्लग में लगा देते हैं। तो यहाँ पर हमारा शार्पी अब ऑन करेंगे, देखिए स्विच से ऑन कर दिए और दूसरे शार्पी को भी हम ऑन करेंगे। अब चलिए आप लोग को दिखाते हैं डिस्प्ले की साइड से। दोस्तों यहाँ पर डिस्प्ले पे हम पहले ऑटो इसे रन करा के देख लेंगे, फिर इसे डीएमएक्स से कंट्रोल करेंगे। दोस्तों यहाँ पर दोनों शार्पी इंस्टॉलिंग ले रही है, ये देखिए आपको मैं डिस्प्ले में थोड़ा नज़दीक से दिखाता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो कि हमारा डिस्प्ले यहाँ पर ऑन है और मैं डिस्प्ले पे कोड क्या डाल रखा हूँ वो देखिए, एड्रेसिंग है डबल जीरो वन और इसमें भी एड्रेसिंग है डबल जीरो वन और ये दोनों भी डी एम एक्स मोड में चलने वाला है। तो यहाँ पे पैचिंग कर दिए पीछे साइड से इनपुट आउटपुट। ये देखिए दोस्तों जो ये जो केबल आया डी एम एक्स से, ये केबल इस शार्पी में इनपुट पे लगा है और इससे आउटपुट होकर के अगले शार्पी का इनपुट पे आया है। ये पैचिंग कंप्लीट है। दोस्तों ये है पावर कोड जो कि इसमें लाइन आ रही है, ये स्विच। अब दोस्तों मैं आप लोग को इसको डी एम एक्स से ऑन करके दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पर ये रहा डी एम एक्स पाँच सौ बारह और अब इसे ऑन करते हैं। ये देखिए ऑन करते हैं ये अपना मूव ले लिया आगे साइड से। तो यहाँ पे स्कैन नंबर वन ऑन है और इस पर डालेंगे ब्राइटनेस। ये देखिए
रिंग रोड पकड़ के चलो
अभी शार्पी ऑन हो चुका है और इसका ये देखिए फर्स्ट नंबर से कलर चेंज होगा।
रिंग रोड ओवर ब्रिज है ना, हाँ तो तो पंद्रह रुपये यहाँ तक
देखिए सबसे नीचे करने से ये वाइट रह जाता है। अब दोस्तों यहाँ पे पेज सेलेक्टर को एक बार दबाएंगे, पेज डाउन में हो गया।
सामने
अब यहाँ पे देखिए दो नंबर और चार नंबर अप डाउन और लेफ़्ट राइट के लिए दो नंबर से लेफ़्ट राइट हो जाती है
हम कमाई के बच्चे
और
नब्बे
चार नंबर से अप डाउन हो जाती है।
पंचानवे जीरो पंचानवे जीरो जीरो आठ ना।
और यहाँ पे ये पाँच नंबर से जैसे पेज वन में पाँच नंबर से इसमें प्रिज्म आएगा।
इसे पहले ऊपर कर दे तब फोक्स समझ में आएगा।
अब दोस्तों यहाँ पर मैं स्लाइडर को धीरे धीरे से ऊपर कर रहा हूँ सिक्स नंबर को। तो यहाँ पर देखिए ये जो प्रिज्म बन रहा है ये रोटेट कर रहा है। तो दोस्तों ये इंडोर टेस्टिंग था, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा क्लैरिटी आप लोग को नज़र नहीं आ रहा होगा। दोस्तों अगर ये आप इसे आउटडोर में चेक करते हैं शार्पी को तो काफ़ी लुक बेहतरीन आने वाला है यहाँ पर प्रिज्म का, और कलर भी काफ़ी सुंदर सुंदर है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के नीचे ज़रूर बताएं, और वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों के साथ। और दोस्तों अगर शार्पी आप लोग खरीदना है तो डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा शॉप का, और वीडियो में भी कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, तो जा करके चेक कर सकते हैं।